Hello everyone, welcome to the channel Ravi Aditi classes. और आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी weekly current affair, यानी कि twenty six of November 2023 से लेके सेकेंड ऑफ दिसंबर 2023 का जितना भी इंपॉर्टेंट अपडेट है रिलेटेड टू current affair उसको मैं डिस्कस करने वाली हूँ। और ये पूरी वीडियो आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है, क्योंकि इसमें मैं पूरे एक हफ्ते का जो भी कंटेंट रहता है आपके साथ वो डिस्कस करती हूँ। तो शुरू कर लेते हैं वीडियो को। और आज की हमारे वीडियो का पहला क्वेश्चन है, Who won the Booker Prize 2023 for the novel Prophet Song? यानी कि प्रॉफिट सॉन्ग उपन्यास के लिए बुकर पुरस्कार 2023 ये किसने जीता है? तो ध्यान रखिएगा 2023 का जो ये बुकर पुरस्कार है ये जीता है पॉल लिंच ने। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कि 2023 के जो बुकर पुरस्कार है इसकी अनाउंसमेंट हो चुकी है और ये मिला है प्रॉफिट सॉन्ग के लिए पॉल लिंच को। देखिए आयरिश ऑथर है ये पॉल लिंच, इन्होंने जीता ये अव-, ये पुरस्कार 2023 का। और ये जो सेरेमनी थी बुकर पुरस्कार की ये हो रही थी लंदन में और कब हुई थी? Twenty six of November 2023 को। Next question is which become the first South Asian country to registered gay marriage, यानी कि समलैंगिक विवाह को रजिस्टर्ड करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश ये कौन सा बना है? तो ये बना है नेपाल। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, यानी कि पहला दक्षिण एशियाई देश यानी कि फर्स्ट साउथ एशियन कंट्री जिसने रजिस्टर्ड की है अपने देश में गे मैरिज को। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए Nepal formally registered the first same sex marriage on twenty ninth of November 2023 and becoming the first South Asian country to do so. And Nepal did this 5 month after the Supreme Court judgment. And Nepal की बात अगर हम करें तो इसकी कैपिटल है काठमांडू और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है तो ये है रामचंद्र पौडेल और यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है तो इनका नाम है पुष्प कमल दहल और यहाँ की जो करेंसी यूज़ होती है वो है नेपाली रुपया। तो ध्यान रखिएगा ये बनी है फर्स्ट साउथ एशियन कंट्री जिस, जिसने अपने देश में रजिस्टर्ड की है होमोसेक्सुअल मैरिज। फिर where is UN climate change conference 28 यानी कि कॉप 28 बीइंग हेल्ड। तो देखिए कॉप 28 की बात करें जिसको हम कहते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28, तो ये हुई है कहाँ पर? यूएई में। और यूएई में कहाँ पे? दुबई में। तो ध्यान रखिएगा कॉप 28 ये हो रही है दुबई में। ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। The UN Climate Summit is held every year for government to agree on the steps to limit global temperature rise, यानी कि हर साल ये जो कॉन्फ्रेंस होती है ये ऑर्गेनाइज होती है जितना भी ग्लोबल टेम्परेचर होता है उस चीज़ को लिमिट करने के लिए उस पर बातचीत की जाती है। और ये आयोजन को हम क्या बोलते हैं? कॉप बोलते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़।
कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की बात करें तो ये U N F C C C के अंदर आता है, यानी कि United Nation Framework Convention on Climate Change, जो कि बना था 1994 में। पहला जो इसका समिट हुआ था वो अगले ही साल हुआ था 1995 में जर्मनी में, और भारत में इसका जो समिट हुआ था वो हुआ था 2002 में, जो कि इसका एट्थ समिट थी, यानी कि कॉप एट ये हुआ था भारत में 2002 में। और इस बार का जो कॉप ट्वेंटी एट है ये हो रहा है यूएई में, यानी कि दुबई में। जो बेसिकली गोल होता है कॉप का वो होता है to stabilise green house gas concentration, तो ये भी ध्यान रखिएगा। फिर recently the Andry Rajoelina has been re elected as the president of which country, यानी कि अभी हाल ही में जो एड्री राजा एलुना है वो किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुने हैं? तो उसका सही आंसर है मेडागास्कर। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। Madagascar officially the Republic of Madagascar is an island country located on the south east coast of Africa. Madagascar की बात करें तो ये फोर्थ लार्जेस्ट आइलैंड है और सेकंड लार्जेस्ट आइलैंड कंट्री है इन द वर्ल्ड. एंड इसकी कैपिटल की अगर हम बात करें लार्जेस्ट सिटी की तो ये है Antananarivo Narivo. Next question is by which traditional technique were forty one labourers trapped in the Silkyara tunnel of Uttarakhand rescued. तो देखिए न्यूज़ अभी काफ़ी ट्रेंडिंग में थी कि अभी जो इकतालीस लेबरर थे जो कि सिल्क्यारा टनल में फंसे हुए थे उनको रेस्क्यू कर लिया उत्तराखंड से। तो ये जो ट्रेडिशनल टेक्निक थी इसका नाम था रेड होल माइनिंग। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब देखिए टनल के बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं कि सिलक्यारा टनल जो है ये एक 4.5 किलोमीटर लॉन्ग टनल है जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन है between Silkyara and Dandalgaon. It is a part of Char Dham all weather road project and which connect the four holy Hindu sites. And this tunnel is located at the Yamunotri end of National Highway 134. अब थोड़ा अगर हम बात करें रेड होल माइनिंग की तो इसके बारे में आपको मैं बता दूं कि रेड होल माइनिंग एक बेसिकली ट्रेडिशनल टेक्निक है जिसकी हेल्प से हम लोग जो है पहाड़ के किनारे ड्रिलिंग करके हम लोग ड्रिलिंग करते हैं और पोल बनाकर जो छोटे छोटे हैंड ड्रिलिंग के हेल्प से हम वहाँ पर ड्रिल करते हैं और फिर जो मलबा वहाँ पे इकट्ठा होता है उसको बाहर निकाल लेते हैं। और बेसिकली जो ये रेड होल माइनिंग है इसका इस्तेमाल जो है कोल माइनिंग में किया जाता है। और इसी red hole red hole mining में ये जो इकतालीस लेबरर थे वो वहाँ पर फंसे हुए थे जिन्हें अभी सक्सेसफुली रेस्क्यू कर लिया है उत्तराखंड से। अब उत्तराखंड की बात आई है तो इसके बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं जिसके चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी। गवर्नर की बात करें तो ये lieutenant general Gurmeet Singh. Capital की बात करें तो दो है यहाँ पर, एक है आपके विंटर कैपिटल और एक है यहाँ की समर कैपिटल। विंटर कैपिटल की बात करें तो यह है देहरादून और अगर समर कैपिटल की बात करें तो यह है गैरसैंण। इसमें आप करंट से एक और चीज़ यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि थर्टी एट्थ नंबर का जो नेशनल गेम्स होने वाले हैं, ये उत्तराखंड में होंगे, तो ये क्वेश्चन भी आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं यहाँ पर, जैसे कि Rajaji national park, Jim Corbett national park, जो कि भारत का पहला कॉर्बेट नेश-, पहला नेशनल पार्क था जिम कॉर्बेट, वो यहीं पर लोकेटेड है। इसके अलावा फूलों की घाटी, ये सब आपको यहीं देखने के लिए मिलेगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि which temple has recently become the eighth wonder of the world, कि दुनिया का आठवां अजूबा ये कौन सा मंदिर बना है? तो ध्यान रखिएगा दुनिया का आठवां अजूबा ये अभी हाल ही में बना है कंबोडिया में अंकोरवाट मंदिर। तो ऑप्शन नंबर जो, अ, सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कि अंकोरवाट मंदिर जो कि कंबोडिया में है ये बना है eighth wonder of the world. तो ऑप्शन नंबर जो सी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। एंड ये जो मंदिर था ये 800 साल पुराना मंदिर है जो कि बिल्ड किया था किसने, किंग सूर्यवर्मन सेकेंड ने। अंकोरवाट की अगर हम बात करें तो ओरिजिनली ये डेडिकेटेड है हिंदू गॉड विष्णु को, but it was later change to become a Buddhist temple. तो ये भी ध्यान रखिएगा कि बेसिकली ये भगवान विष्णु को समर्पित है था, लेकिन अभी इसको एक बौद्ध टेम्पल बना दिया गया और इसकी जो फॉर्मेशन की गई थी ये 800 साल पहले की थी किंग सूर्यवर्मन द्वितीय ने। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि recently which state tourism mission has received global recognition from UNWTO। तो देखिए किस राज्य के पर्यटन मिशन को UNWTO से वैश्विक मान्यता मिली है, तो इसका सही आंसर है केरला। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए केरला की बात करें तो इसका पायनियरिंग रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन है जिसने अभी हाल ही में global phrase by securing a place in prestigious list of case studies curated by UNWTO, यानी कि United Nation World Tourism Organisation. Kerala की बात अगर हम करें तो राजधानी है इसकी तिरुवनंतपुरम, चीफ मिनिस्टर तो ये है पिनरई विजयन और गवर्नर तो ये है Arif Mohammad Khan. Next is where has the world first three D printed temple has been build recently. तो देखिए अगर हम बात करें दुनिया का पहला थ्री डी मुद्रित मंदिर, इसका उद्घाटन अभी कहाँ पर हुआ है, तो ये हुआ है तेलंगाना में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तेलंगाना जो रिसेंट का स्टेट बना था 2014 में 2 जून को, तो ये भी ध्यान रखिएगा स्टैटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि तेलंगाना की फॉर्मेशन ये हुई थी साल 2014 में 2 जून को। अब देखिए तेलंगाना में मैंने आपको बताया कि ये पहला दुनिया का थ्री डी प्रिंटेड मंदिर हिंदू मंदिर है जो बनकर तैयार हुआ है। और जो थ्री डी प्रिंटेड मंदिर है ये बुरुगुपल्ली में थ्री डी प्रिंटेड मंदिर अप्सुजा इंफ्राटेक के द्वारा 3800 वर्ग फुट में यानी कि 3800 स्क्वायर फुट के क्षेत्र में ये बनाया जाएगा। तेलंगाना की बात करें तो राजधानी है हैदराबाद, चीफ मिनिस्टर तो यहाँ के चंद्रशेखर राव और यहाँ के जो राज्यपाल हैं यानी कि गवर्नर तो इनका नाम है तमिलिसाई सौंदरराजन।
फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि who has been selected as the best male athlete of the thirty seventh national games. तो देखिए सैंतीसवें नेशनल गेम्स की बात करें तो सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट ये चुने गए हैं श्री हरि नटराज। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। जो श्री हरि नटराज है बेसिकली कर्नाटक से बिलोंग करते हैं और स्विमर हैं, और इन्होंने थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स में आठ गोल्ड, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल जीता है। और इसी के साथ इन्हें पुरुष एथलीट के वर्ग में सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट का जो अवार्ड है ये मिला है। तो ये ध्यान रखिएगा। अभी मैंने आपको बताया थर्टी एट्थ वाले जो होंगे वो होंगे उत्तराखंड में, और जो थर्टी सेवेंथ नंबर के नेशनल गेम्स थे इनका आयोजन ये हुआ था गोवा में। मस्कट की बात करें तो इसका था मोगा, और ये जो अवार्ड है ये दिया है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन प्रेसिडेंट जो कि है पीटी उषा, इन्होंने इनको ये ट्रॉफी दी है। फिर है in which city of Uttar Pradesh the state largest plastic waste to fuel plant will be set up. तो देखिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में राज्य का सबसे बड़ा प्लास्टिक कचरे से ईंधन बनाने वाला जो प्लांट है वो लगाया जाएगा। तो ये लगेगा आपका अयोध्या में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। North India first largest plastic fuel manufacturing plant will be set up in Ayodhya and two reactor will be installed in this plant to dispose of 20 ton of plastic waste daily. तो ये ध्यान रखिएगा अयोध्या में ये बनने जा रहा है। इसके अलावा अयोध्या में आप राम मंदिर के बारे में भी जान सकते हैं कि इसका उद्घाटन ये होगा twenty fourth of January two thousand twenty four को। उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं तो कैपिटल है Lucknow, chief minister Yogi Adityanath and governor तो ये आनंदीबेन पटेल। अयोध्या से आप उत्तर प्रदेश से आप कुछ और चीज़ भी याद कर रख सकते हैं, जैसे कि देश की पहली मुख्यमंत्री की बात करें किसी स्टेट से तो ये सुचेता कृपलानी थी, और गवर्नर की बात करें तो यहाँ पर आती है सरोजनी नायडू। तो इन दोनों का भी नाम आपको याद रखना है। फिर who become the first prime minister to fly L A C Tejas aircraft, यानी कि एल ए सी तेजस विमान उड़ाने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं नरेंद्र मोदी। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए prime minister Narendra Modi flies indigenous light combat aircraft Tejas and he become the first prime minister to fly Tejas. Light, uh, light combat aircraft Tejas has been developed by Aeronautic Development Agency in, collab in collaboration with the Aircraft Research and Design Center of Hindustan Aeronautic Limited. तो इसके बेसिकली आपको आ, किसने इसको बनाया है ये अभी आपको ध्यान रखना है कि जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है इसको बनाया है एयरोनॉटिक डेवलपमेंट एजेंसी ने, किसके साथ मिलकर, ए आर डी सी के साथ मिलकर, जो कि ए एच ए एल यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड का पार्ट है।
फिर where will be the thirty eight national games will be held, तो ये मैंने भी आपको बताया कि थर्टी एट्थ वाले जो नेशनल गेम्स हैं ये होंगे आपके उत्तराखंड में। तो ऑप्शन नंबर सी आपको यहाँ पर याद रखना है। देखिए एक मीटिंग हुई थी इंटर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की, जिसको चेयर्ड किया था उषा ने, और वहाँ पर डिसाइड हुआ है कि 2024 में जो उत्तराखंड में होंगे थर्टी एट्थ नंबर के नेशनल गेम्स। उत्तराखंड की बात अगर हम करें तो कैपिटल है देहरादून, और अगर समर कैपिटल की बात करें तो ये है गैरसैंण। चीफ मिनिस्टर की बात करें तो यह है पुष्कर सिंह धामी एंड गवर्नर तो ये है Gurmeet Singh. Next question is which day celebrated in India on twenty six of November, यानी कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को भारत में कौन सा दिन हम मनाते हैं? तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को हम मनाते हैं नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे, जिसको हम लॉ डे के नाम से भी जानते हैं, यानी कि कानून दिवस, विधि दिवस या आप कहें संविधान दिवस, ये हम मनाते हैं छब्बीस नवंबर को। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे ये हम मनाते हैं छब्बीस नवंबर को, क्योंकि twenty six of November nineteen forty nine को हमारे देश का जो संविधान है वो बनकर तैयार हुआ था, लेकिन इसको लागू किया था कब? Twenty six of January nineteen fifty को। तो इसलिए छब्बीस नवंबर को एक हिस्टोरिकल रिमार्क देने के लिए हम मनाते हैं national constitution day on twenty six of November. फिर recently in which country the ASEAN Indian millet festival 2023 is being organised? तो देखिए आसियान इंडिया मिलेट 2023 जो ये फेस्टिवल है ये मना है इंडोनेशिया में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का आप याद रखेंगे। देखिए Indian mission to ASEAN along with the ministry of agriculture and farmer welfare launched a five day millet festival in Jakarta, जो कि कैपिटल है किस चीज़ की? इंडोनेशिया की। इसका जो मेन एम है वो है कि आपको अवेयरनेस क्रिएट करनी है किस चीज़ को लेकर, मिलेट्स को लेकर और मिलेट्स बेस्ड प्रोडक्ट को लेकर अमंग द जो दस मेंबर ग्रुप है आसियान के उनको। आसियान के अगर हम मेंबर कंट्रीज़ की बात करें तो उसमें आता है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar और कंबोडिया। तो देखिए यहाँ पर आसियान और इंडिया के बीच में ये समिट हुआ है, फेस्टिवल आप कहें तो ये हुआ इंडोनेशिया में, जहाँ पर इन दोनों के बीच में मिलेट्स और मिलेट्स से बने हुए प्रोडक्ट के बारे में एक अवेयरनेस को क्रिएट करना है। फिर the diplomat of which neighbouring country announce the permanent closure of its embassy in India. तो देखिए अभी हाल ही में भारत का पड़ोसी देश है जिसने अपने जो दूतावास है या फिर आपके एम्बेसी को इसने भारत में स्थायी रूप से बंद कर दिया, तो ये है अफगानिस्तान। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आप यहाँ पर याद रखेंगे। अफगानिस्तान ये हमारी नेबरिंग कंट्री है। यहाँ से आप एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि ये सबसे छोटी लैंड बाउंड्री को शेयर करती है भारत के साथ, लगभग 106 किलोमीटर। वहीं सबसे लंबी बाउंड्री की बात करें तो ये लगती है किसकी? बांग्लादेश की, जो कि चार हज़ार यह है चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर। तो देखिए सबसे लंबी ये लगती है बांग्लादेश के साथ में चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात, और सबसे कम ये लगती है अफगानिस्तान के साथ में कितनी, एक सौ छः किलोमीटर। और अभी अफगानिस्तान ने अपनी जितनी भी एम्बेसीज़ हैं उनको परमानेंट बंद करने की घोषणा की है, कहाँ से? भारत से। फिर वेयर हैज़ यूनियन मिनिस्टर जिनका नाम है नितिन गडकरी, इन्होंने इनॉग्रेट किया है eighth India water impact summit. तो देखिए इसका जो आयोजन किया गया है कहाँ पर, ये हुआ है नितिन गडकरी जी के द्वारा नई दिल्ली में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए यूनियन मिनिस्टर है श्री नितिन गडकरी, इन्होंने लॉन्च किया था eighth India water impact conference in New Delhi and the theme of India water impact conference 2023 is development with land, water and river. Its aims to bring together scientific expert, stakeholder and government representative to address the dynamic changes या फिर challenges and opportunities in India's water sector. फिर Noa Dihing music frog is a new, newly discovered species which is found in which state? तो देखिए नोआ दिहिंग संगीत मेंढक एक नई खोजी गई प्रजाति है जो कि अभी देखने के लिए मिली है अरुणाचल प्रदेश में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कि अरुणाचल प्रदेश में अभी देखने के लिए मिला है मेंढक की एक नई प्रजाति। देखिए ये बेसिकली जो इसका नाम दिया है वो नोहा दिहिंग रिवर के नाम पर इसका नाम पड़ा है। कहाँ पर मिली है? अरुणाचल प्रदेश में, जिसको हम जान लेते हैं कैपिटल ईटानगर। चीफ मिनिस्टर ने पेमा खांडू और गवर्नर तो यह केवल्य त्रिविक्रम परनायक। फिर है कि which country has recently officially applied for BRICS membership. तो देखिए ब्रिक्स की मेंबरशिप के लिए भी ऑफिशियली जो आवेदन किया है ये किया है पाकिस्तान ने। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए Pakistan is officially applied to join the BRICS group of countries and Pakistan is eyeing membership is in the BRICS summit is to be held in 2024। जो नेक्स्ट समिट होने वाली है वो कहाँ पर होगी? तो वो अक्टूबर में होगी तो 2024 में रशिया की सिटी कजान में। ब्रिक्स की बात करें तो उसको हम जान लेते हैं, मेंबरिंग कंट्रीज इसकी आती है Brazil, Russia, India, China and South Africa. South Africa ये सबसे लास्ट में जुड़ी थी और अभी हाल ही में छः नई मेंबर कंट्रीज़ को यहाँ पर जोड़ने की बात की गई है, जिसको मैंने आपको बताया था ए आई सी यू से। अब इसमें देखिए अर्जेंटीना के जो नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं उसके बाद इन्होंने अपना जो नाम है ये वापस ले लिया है। तो अब आप इसको याद रखेंगे सिंपल आई सी यू से, जिसमें आपका Iran, Saudi Arabia, Ethiopia, Egypt और यूएई शामिल होंगे। फिर आपका अगला क्वेश्चन है where Namba Kambala competition is being organise. तो देखिए नंबा कंबाला, कंबाला जो ये प्रतियोगिता है तो इसका आयोजन ये हुआ है बेंगलुरु में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
कंबाला की बात करें तो एक पॉपुलर बफेलो रेसिंग कंपटीशन होता है और इसका जो आयोजन हुआ है ये बेंगलुरु में 25 और 26 नवंबर को देखने के लिए मिला है। फिर recently which expressway of Uttar Pradesh will become the first solar expressway, कि उत्तर प्रदेश का कौन सा एक्सप्रेस वे ये पहला सोलर एक्सप्रेस वे बनेगा? तो ये बनेगा बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का आपको याद रखना है। देखिए Bundelkhand expressways in Uttar Uttar Pradesh is going to be completely dependent on solar power and this expressway will become the first greenfield expressway of the state and solar panel will be installed along the expressway which has been operational since last year and, uh, which will provide electricity to electric trains nearby houses and lighting for the passengers. फिर which countries cricketer जिनका नाम है इमाद वसीम, इन्होंने अपने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की बात की है। तो ये बिलोंग करते हैं पाकिस्तान से। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आप यहाँ पर याद रखेंगे कि इमाद वसीम जो कि क्रिकेटर हैं पाकिस्तान से, इन्होंने अभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। फिर है रिसेंटली क्रिस्टोफर लक्सन, इन्होंने किस देश के प्राइम मिनिस्टर के रूप में शपथ ली है? तो जो क्रिस्टोफर लक्सन है इन्होंने ओथ ली है प्राइम मिनिस्टर के रूप में कहाँ से? न्यूजीलैंड। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए क्रिस्टोफर लक्सन की बात करें तो ये बने हैं न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर और इससे पहले कौन थे? क्रिस हिपकिंस, जिन्होंने जो अभी हट गए हैं और अब बन गए हैं क्रिस्टोफर लक्सन। फिर है whose birthday anniversary celebrated on twenty second of November. तो देखिए ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर को मनाई जाती है गुरु नानक की जयंती। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। Guru Nanak birthday anniversary is celebrated all over the on twenty second of November and this day is also called Parv Prakash Utsav या फिर आप कहें गुरु पर्व। गुरु नानक जी की बात करें तो ये सिखिज़्म के फाउंडर हैं और फर्स्ट सिख गुरु हैं। देखिए सिखिज़्म की अगर हम बात करें तो टोटल दस गुरु यहाँ पर हुए हैं और जो पहले नंबर के गुरु थे ये कौन थे? गुरु नानक जी, जिन्होंने स्थापना की थी सिखिज़्म की। Next question is who has recently unveiled the statue of doctor B R Ambedkar in the Supreme Court. तो अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण ये किसने किया? तो ये किया है द्रौपदी मुर्मू ने। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। सुप्रीम कोर्ट की अगर हम बात करें तो देखिए स्टैब्लिशमेंट ये हुई थी twenty eighth of January nineteen fifty. Current में जो चीफ जस्टिस है वो है डी वाई चंद्रचूड़ और पहले जो चीफ जस्टिस थे वो थे हीरा लाल जे कानिया। यहाँ पे आप कुछ करंट इवेंट को याद रख सकते हैं कि अभी सुप्रीम कोर्ट ने एक मंथली न्यूज़ लेटर को इशू किया था जिसका नाम इन्होंने रखा है सुप्रीम कोर्ट क्रॉनिकल। और इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट की पहली वुमेन जज थी फातिमा बीबी, इनका भी अभी हाल ही में निधन हो गया था, तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है।
फिर है by what name the mascot of Khelo India Para Games has been launch recently. तो देखिए खेलो इंडिया पैरा गेम्स ये पहली बार शुरू होंगे भारत में, कहाँ पर? दिल्ली में। और इनका जो मस्कट रखा है यानी कि शुभंकर, तो ये है उज्ज्वला। तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। फिर recently where the Hornbill Festival 2023 will be celebrated. तो देखिए हॉर्नबिल फेस्टिवल की बात करें तो ये हम मनाते हैं नागालैंड में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए हॉर्नबिल फेस्टिवल एक कल्चरल फेस्टिवल है जो कि नागालैंड में मनता है एक से लेकर दस दिसंबर के बीच में, और इसमें हमें various Naga dishes, folk dances, stories ये सब देखने के लिए मिलता है। नागालैंड की बात अगर हम करें, कैपिटल है कोहिमा, सीएम है यहाँ के नेफ्यू रियो और गवर्नर तो यह है एल गणेशन। फिर है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट डिसाइडेड या फिर declare twenty fifth of November as no non veg day on the birth anniversary of which great man. तो देखिए अभी हाल हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस महापुरुष की जयंती पर 25 नवंबर को नो नॉन वेज डे ये घोषित किया है? तो ये है साधु टी एल वासवानी। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आप यहाँ पर याद रखेंगे। फिर है which country has recently allowed visa free entry for Indian citizens. तो देखिए वीज़ा फ्री एंट्री या फिर वीज़ा मुक्त प्रवेश की अनुमति ये दी है मलेशिया सरकार ने। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए Malaysia has given the facility to Indian citizens to enter the country without visa for one month and this was announced by Malaysian prime minister जिनका नाम है Anwar Ibrahim. And he said that the citizen of India and China will be get visa free entry in Malaysia from December one. Malaysia की बात करें, कैपिटल है कुआलालंपुर, प्राइम मिनिस्टर तो ये अनवर इब्राहिम और यहाँ पर जो करेंसी यूज़ होती है वो है मलेशियन रिंगत। इसके अलावा श्रीलंका से भी आप याद रखोगे कि श्रीलंका ने भी, भी हाल ही में भारत समेत सात देशों को वीज़ा फ्री एंट्री अपने देश में दी है ताकि वो अपनी जो आ, उनका जो इकोनॉमिक डाउनफॉल चल रहा है ड्यू टू मल्टीपल क्राइसिस तो वो उसको बूस्टअप कर सके। तो इसीलिए श्रीलंका ने भी, भी हाल ही में अपने देश में वीज़ा फ्री एंट्री दी है भारत समेत सात देशों को। फिर है who has been made the brand ambassador of Sparsh CCTV brand. तो देखिए स्पर्श सीसीटीवी ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर तो ये बने हैं सोनू सूद। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अदर ऑप्शन को अगर हम डिस्कस करें तो देखिए राजकुमार राव, तो ये अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इन्हें अपना नेशनल आइकन ये बनाया है। महेंद्र सिंह धोनी की बात करें तो एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर, लेस के ब्रांड एम्बेसडर और साथ ही में जियो मार्ट के एम्बेसडर ये बने हैं महेंद्र सिंह धोनी। शाहरुख खान की बात करें तो जो वर्ल्ड कप हुआ था 2023 में भारत में, तो उसके ब्रांड एम्बेसडर थे कौन? शाहरुख खान। वही ब्रांड अगर हम बात करें वर्ल्ड कप के ग्लोबल एम्बेसडर तो ये थे सचिन तेंदुलकर। तो दोनों अलग अलग क्वेश्चन है। वर्ल्ड कप के ब्रांड एम्बेसडर तो ये शाहरुख खान और ग्लोबल एम्बेसडर तो ये हैं सचिन तेंदुलकर। फिर है when is national organ donation day celebrated. तो ये नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे की बात करें तो ये हम मनाते हैं हर साल 27 नवंबर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही होगा।
देखिए, it is celebrated every year by Ministry of Health and Family Welfare on twenty second of November and it's aim to encourage people to donate organ. A healthy person can save people's life by donating his organ after death. और जो पर्सन अपने ऑर्गन को डोनेट कर सकता है वो है हार्ट, लीवर, किडनी, इंटेस्टाइन और लंग्स। फिर है when is World Environment Protection Day celebrated? तो it is celebrated on twenty six of November. तो ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पर याद रखेंगे। Next is India's largest tiger reserve will be establish in which state? तो देखिए इंडिया का अगर हम बात करें सबसे लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व तो ये बनने जा रहा है कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा आपको फॉरेस्ट एरिया, सबसे ज़्यादा बाघ, नेशनल पार्क आपको यहीं देखने के लिए मिलेंगे। और भारत का सबसे बड़ा जो टाइगर रिजर्व है वो भी कहाँ पर बनेगा? वो बनेगा मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश में कहाँ पर? तो मध्य प्रदेश का जो दमोह एरिया है वहाँ पर ये देखने के लिए मिलेगा और नाम होगा इसका नौरादेही अभयारण्य। मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं तो राजधानी है भोपाल, चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान और गवर्नर तो ये है मंगू भाई पटेल। फिर है who has recently won the Davis Cup 2023 after 47 year. देखिए किसने सैंतालीस साल के बाद में डेविस कप 2023 का खिताब अपने नाम किया है? तो ये है इटली। तो ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए डेविस कप और बिली जीन कप के बारे में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि जो डेविस कप है ये बेसिकली जो मेल कैंडिडेट्स होते हैं, मेल प्लेयर होते हैं, उसके लिए टेनिस एक ट्रॉफी होती है। और वहीं बिली जीन किंग कप की बात करें तो ये फीमेल्स के लिए यानी कि महिलाओं के लिए एक टेनिस प्रतियोगिता होती है। ठीक है, तो दोनों डिफरेंट है। डेविस होता है पुरुषों के लिए और बिली जीन कप ये होता है फीमेल्स के लिए। तो डेनिस कप ये जीता है इटली ने और बिली जीन कप तो ये जीता था कनाडा ने। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आप याद रखेंगे कि सैंतालीस वर्षों के बाद में डेविस कप को अपने नाम किया है इटली ने। तो देखिए Italy has become the champion for the second time in the in this 123 year old tournament. पहले इसने जो 1976 में ये अवार्ड अपने नाम किया था और अभी 2023 में दूसरी बार ये जीता है डेविस कप। इटली की बात करें, कैपिटल है रोम, करेंसी है लीरा और प्राइम मिनिस्टर तो है Giorgia Meloni. Next question is who was awarded the Indira Gandhi Peace Prize for the year 2022। तो देखिए 2022 का ये अवार्ड है तो कंफ्यूज नहीं होना है, मिला 2023 में है लेकिन अवार्ड ये है 2022 का। तो ये मिला है दो ऑर्गेनाइजेशन को जो कि है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और दूसरा है Trained Nurses Association of India, यानी कि बोथ ए एंड बी। तो ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए ये जो अवार्ड है बेसिकली पीस, डिसआर्मामेंट और डेवलपमेंट के लिए दिया जाता है। जो दोनों ऑर्गेनाइजेशन है आपकी, इनको ये अवार्ड मिला है जो उन्होंने कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान अपना कार्य किया था उस चीज़ को लेकर। फिर who has recently become the second youngest player to win the national squash championship, तो ये है Anahat Singh. Option number B आप यहाँ पर याद रखेंगे।
Anahat Singh won the women's title at the Senior National Squash Championship 2023, which is held in Chennai, and becoming the second youngest player to win the title. फिर who has been made the captain of Gujarat Titans for Indian Premier League 2024? तो इसका सही आंसर है शुभमन गिल। तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। हालांकि ऑप्शन अभी इनके चल रहे हैं, अभी फेरबदल हो भी सकता है, लेकिन अभी जो अनाउंसमेंट की गई है वो गुजरात टाइटंस के कैप्टन के रूप में चुने हैं कौन? शुभमन गिल। फिर है Asia largest open air annual trade fair Bali Yatra was inaugurated in which state? तो देखिए बाली यात्रा आप कहें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक फेस्टिवल होता है जो कि हर साल हम मनाते हैं, कहाँ पर? उड़ीसा में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए Asia's largest open air annual trade fair Bali Yatra to commemorate the glorious ancient maritime heritage heritage of Odisha was inaugurated on the bank of Mahanadi in Cuttack. Odisha की बात करें तो कैपिटल है, सॉरी यहाँ पे कैपिटल मिस्टेक हो रखी है, आ, तो उड़ीसा की कैपिटल तो यह है भुवनेश्वर, चीफ मिनिस्टर तो यह है नवीन पटनायक और गवर्नर तो यह भी हाल ही में बने थे रघुवर दास। फिर according to the recently release basic animal husbandry statistic 2023 report, which is the largest milk producing state of India? तो देखिए मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट की बात करें भारत में तो सबसे पहले नंबर पर कौन आता है? उत्तर प्रदेश। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही होगा। देखिए basic animal husbandry statistic 2023 report ये रिलीज़ हो चुकी है बाय यूनियन मिनिस्टर पुरुषोत्तम रूपाला और इस रिपोर्ट में मिल्क, एग, मीट, वुल इन सब चीज़ को लेकर जो है एक रैंकिंग ये रिलीज़ करी है। अगर हम बात करें मिल्क में तो पहले नंबर पर आता है यूपी, फिर आता है राजस्थान एंड then MP यानी कि मध्य प्रदेश। अगर हम बात करें एग प्रोडक्शन की तो पहले नंबर पर है आंध्र प्रदेश, फिर तमिलनाडु एंड then Telangana. अगर हम बात करें मीट की तो मीट में सबसे ऊपर आता है Uttar Pradesh, then Paschim Bengal and then Maharashtra. और वुल की बात करें तो पहले स्थान पर आता है राजस्थान, फिर आता है जम्मू कश्मीर और तृतीय स्थान पर तो ये आता है Gujarat. Next question is recently in which country the newly elected government cancel the decision of smoking ban? तो ये क्या है न्यूजीलैंड ने। तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए न्यूजीलैंड का मैंने आपको बताया कि अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर बने हैं कौन? क्रिस्टोफर लक्सन। तो उन्होंने अपने देश में जो पहले उनकी एक चीज़ चली थी कि वहाँ पे स्मोकिंग को बैन करना है, उस चीज़ को कैंसिल कर दिया गया इस डिसीज़न को। किसने? जो नई इलेक्टेड वहाँ पर गवर्नमेंट हुई है जो कि है किसके अंडर में? क्रिस्टोफर लक्सन के अंतर्गत। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा सही आंसर है New Zealand, option number B. New Zealand की बात कर लेते हैं, कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी यहाँ पर चलती है डॉलर और प्राइम मिनिस्टर तो ये क्रिस्टोफर लक्सन। फिर है when is World AIDS Day celebrated? तो देखिए एड्स डे की बात करें तो हर साल ही हम मनाते हैं दिसंबर की पहली तारीख को, यानी कि फर्स्ट ऑफ दिसंबर को मनता है वर्ल्ड्स एड्स डे। तो ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे।
देखिए कोई भी डे अगर होता है ना तो उसकी थीम आपको बेसिकली याद रखनी होती है। तो इसी, इस बार की जो थीम है 2023 के एड्स डे की, तो वो है लेट्स कम्युनिटीज़ लीड। और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव रहता है वो ये कि पीपल को अवेयर करें about AIDS so that the people can avoid infection with this dangerous disease. और पहली बार अगर हम बात करें ये डे, ये हमने मनाया था 1988 को। Next question is who has recently been selected as the Merriam Webster dictionary word of the year? तो ये बना है ऑथेंटिक, ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। Next question is the fast track special court setup for the cases related to sexual crime has been approved to continue for how many years? यानी कि जो यौन अपराध होते हैं यानी कि सेक्सुअल क्राइम्स जो होते हैं उनसे जुड़े मामलों के लिए बने फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट को अगले कितने वर्षों तक जारी रखने को मंजूरी दे दी गई है? तो ये दी है 3 सालों के लिए। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए the union cabinet has approved the continuation of the fast track special court setup to provide speedy justice in cases related to sexual crimes for the next 3 years. And after the Nirbhaya cases in Delhi in 2023, the center had decided to set up 1023 fast track special court. तो देखिए जो निर्भया केस हुआ था दिल्ली में, उसके बाद 2018 में सरकार ने डिसाइड किया कि वो 1023 फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स को स्टैब्लिश करेगी पूरे भारत में। फिर है when was red planet day celebrated recently? तो देखिए रेड प्लैनेट डे की बात करें यानी कि लाल ग्रह दिवस, तो ये हम मनाते हैं 28 नवंबर को। ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर याद रखेंगे। फिर है Wardha life wild life sanctuary of which state will become the second home of Asiatic lions? तो ये बना है गुजरात में। ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए एशियाटिक लॉयंस के लिए जो सबसे फेमस एक भारत में आप कहीं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है तो वो है गिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि आपको देखने के लिए मिलेगी गुजरात में। लेकिन वहाँ पे ओवरबर्डन होने की वजह से एक और जो होम बना है एशियाटिक लॉयंस का, जो बनेगा गुजरात में ही, कहाँ पर, वारदा वन्यजीव अभयारण्य के नाम से। तो ध्यान रखिएगा ये सेकंड होम होगा गुजरात लॉयंस के लिए या फिर एशियाटिक लॉयंस के लिए। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। गुजरात में होगा तो जान लेते हैं कैपिटल जो कि है गांधीनगर, चीफ मिनिस्टर तो ये भूपेंद्र भाई पटेल, गवर्नर तो ये आचार्य देवव्रत। देखिए Wardha wild life sanctuary is going to be the second largest second home of Asiatic lions and Gujarat forest department submitted a proposal to make B, B W L S the second home of lions as part of project lion. फिर है who has been recently appointed as the chairman of Fino payment bank? तो ये बने हैं Rajat Kumar Jain. Option number A आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगर हम बात करें फिनो पेमेंट बैंक की तो स्टैब्लिशमेंट हुई थी ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवनटीन में और हेडक्वार्टर तो यह है महाराष्ट्र में।
फिर recently India and which country has announce the launch of NISAR satellite for comprehensive earth observation. तो देखिए पृथ्वी अवलोकन के लिए निसार उपग्रह ये भारत और साथ ही में अमेरिका ने घोषणा की इसको लॉन्च करने की। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए निसार की फुल फॉर्म भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो निसार की फुल फॉर्म है NASA ISRO synthetic aperture radar. और ये बेसिकली लॉन्च किया गया किस चीज़ को लेकर, कॉम्प्रिहेंसिव अर्थ ऑब्जर्वेशन को लेकर, और नासा और इसरो का ये कंबाइंड प्रोजेक्ट है। नासा की बात कर लेते हैं, इसकी फुल फॉर्म होती है national aeronautics and space administration. Establishment हुई थी 1958 में, हेडक्वार्टर तो यह वॉशिंगटन डीसी। इसरो की बात कर लेते हैं, स्टैब्लिशमेंट 1969, हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और प्रेसिडेंट तो ये एस सोमनाथ। फिर which film has recently won the golden peacock award at the fifty fourth international film festival of India. तो ये endless border, option number C आप यहाँ पर याद रखेंगे कि जो एंडलेस बॉर्डर है इसको अभी मिला है fifty fourth international film award में गोल्डन पीकॉक अवार्ड। और ये जो अवार्ड है आई एफ एफ आई के, ये हर साल होते हैं गोवा में, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और ये तो मिला है गोल्डन पीकॉक अवार्ड। अगर हम बात करें सिल्वर पीकॉक की, तो ये मिला है किसको, बुल्गारियन डायरेक्टर है स्टेफन कोमेंदरेव को, तो उन्हें मिला है सिल्वर पीकॉक उनके बेस्ट डायरेक्टर के लिए, किस फिल्म के लिए, ब्लागेस लेसन के लिए। फिर है which organisation release faster two point O portal. तो देखिए फास्टर 2.0 पोर्टल ये लॉन्च किया है सुप्रीम कोर्ट ने, तो ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे। देखिए in the portal judicial order for release of a person are transfer to the jail, trial courts and high court for immediate compliance. The portal Faster 2.0 is alive and allow immediate information to the concerned authorities, and CJI launches Hindi version of the portal on which Supreme Court judgments can be viewed. Recently, Andry Rajoelina has been re-elected as the president of which country? यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुई हुई है, ये यहाँ पे इसकी इंग्लिश ट्रांसलेट ये गलत है। आप ध्यान रखिएगा कि जो चालीसवीं कोस्ट गार्ड कमांडर का सम्मेलन हुआ है ये कहाँ पर हुआ है, तो ये हुआ है नई दिल्ली में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह उन्होंने इनॉग्रेट किया है fortieth coast guard commander conference in New Delhi and the objective of which three day conference is to address the current maritime challenges and strengthen the coastal surveillance system of the country. The Indian Coast Guard was established in 1978 and is working under the Ministry of Defence. अगर हम बात करें प्रेसिडेंट चीफ की आईसीजी के, तो वो है राकेश पॉल। फिर है where will the India's largest circular railway be establish. तो सर्कुलर रेलवे की बात करें इसकी स्टैब्लिशमेंट ये होगी कहाँ पर, तो ये होगी आपकी बेंगलुरु में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। देखिए Bengaluru circular railway has a proposed length of 287 kilometre, potentially surpassing Chennai 235.5 kilometre circular railway, making it one of the largest suburban railway network in the India. तो देखिए यहाँ पर मैंने डिस्कस किया है आपके साथ 50 most important questions related to the current affair of last week. Hopefully video आपको पसंद आई होगी। अब मैं आपको पूरे नवंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज़ हैं उनका मैं आपको बता देती हूँ, जो भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
जैसे कि फर्स्ट ऑफ नवंबर को हमने मनाया world vegetarian day, second of November को है international day to end impunity for crimes against journalist, third of November को जेली फिश और इंटरनेशनल बायोस्फीयर रिजर्व डे आपको याद रखना है। फिफ्थ को सुनामी अवेयरनेस डे, सेवेंथ को कैंसर अवेयरनेस डे आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एट्थ को रेडियोग्राफी डे, नाइन्थ को लीगल सर्विसेज डे, इसके अलावा इलेवेंथ को national education day, twelfth of November को वर्ल्ड निमोनिया डे, थर्टींथ को है वर्ल्ड काइंडनेस डे, फोर्टीनथ को है इंपॉर्टेंट वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, इसके अलावा फिफ्टीन को है ट्राइबल प्राइड डे, सेवनटीन्थ के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है नेशनल एपिलेप्सी डे, एटीन को है न्यूट्रोपैथी डे, नाइनटीन्थ को है वर्ल्ड टॉयलेट डे और ट्वेंटियथ नवंबर को है आपका वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे और ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर को है world television day, twenty fifth of November को है international day for the elimination of violence against women, twenty six of November को है constitution day and twenty seventh of November को है आपका गुरु पर्व जो कि मनता है गुरु नानक जी की जयंती पर। तो ये था आपका पूरा वीडियो जो कि मैंने लास्ट वन वीक का आपके साथ डिस्कस किया करंट अफेयर। अब मैं आपसे पूछती हूँ टेस्ट के दो क्वेश्चन जिसके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो ये आपको बताना है कि पहली कंट्री जिसने अभी अपना गे या फिर आपके होमोसेक्सुअल मैरिज को रजिस्टर्ड किया, बताना है आपको पहली साउथ एशियन कंट्री। और दूसरे आपको बताना है कि प्रॉफिट सॉन्ग के लिए बुकर पुरस्कार ये किसे मिला है। तो दोनों के ही आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much and have a good day.